प्रिय I S P C S aspirants, मैं Dr Anand Pradikshit हूँ और आपको आपके काम की अच्छी अच्छी बातें इस चैनल पर सात वर्ष से बता रहा हूँ। मैं आज आपको ये बताना चाहता हूँ कि जब आप कोई कोचिंग ज्वाइन करते हैं तो आपको क्या बातें देखनी चाहिए। ज्वाइन करने के पहले तो आप सिर्फ फीस देखते हैं, हालाँकि ये एक गलत परंपरा है क्योंकि बहुत सी सस्ती चीज़ें बहुत नुकसानदेह होती हैं और वो चलती नहीं हैं। महँगी चीज़ें आप अफोर्ड नहीं कर सकते तो आप सस्ती चीज़ें ख़रीद लेते हैं और वो पैसा भी आपका डूब जाता है क्योंकि सस्ते में जो ख़रीदा जाता है वो किसी काम का नहीं होता है। एक एग्ज़ाम्पल अलग है कि कभी-कभी हमारा बजट कम होता है तो वो बात अलग है कि हम कोई चीज़ कम धनराशि की ख़रीद लेते हैं। जैसे मान लीजिए मेरी जेब में दस हज़ार रुपये हैं और मैं सिक्का ख़रीदने गया, सोने का सिक्का, तो तनिष्क की दुकान पर पहुंचा, दस ग्राम का सिक्का पचास हज़ार रुपये का था। अब मेरे पास दस हज़ार रुपये हैं तो मैं वो सोने का सिक्का ख़रीदूंगा जो दस हज़ार रुपये में आ जाएगा। मिलेगा तो मुझे सोना ही, मैं मिट्टी नहीं खरीद लाऊंगा, ठीक है ना। तो कभी-कभी कम दाम में हम कम मात्रा में उच्च गुणवत्ता की चीज़ अगर ख़रीदते हैं तो कोई बुराई नहीं है। हाई क्वालिटी की चीज़ आप ले रहे हैं लेकिन वो कम क्वांटिटी में है, क्वांटिटी उसकी कम है, वो आप ले रहे हैं तो कोई समस्या नहीं है। लेकिन अगर आप सस्ते के चक्कर में अगर आप घटिया गुणवत्ता की चीज़ ले आते हैं, मान लीजिए आपके पास कम पैसे हैं तो सोने का सिक्का न खरीद के आपने सोने का पानी चढ़ा हुआ, सुनहला पानी चढ़ा हुआ सिक्का खरीद लिया, तो वो पानी तो उतर जाएगा, अंदर से मेटल निकल आएगी। एक तो आपको ये बात देखनी चाहिए कि क्या कम फीस के कारण आप जिस बैच को ले रहे हैं वो सोना ही है कम क्वांटिटी में या सुनहला पानी चढ़ा हुआ है, प्लास्टिक का सिक्का है या धातु का सिक्का है, ये भी देखना चाहिए। दूसरी बात यह है कि अध्यापक एक गंभीर व्यक्तित्व होना चाहिए। आप I S P C S aspirant हैं तो अध्यापक का व्यक्तित्व ऐसा होना चाहिए कि जिससे आप प्रेरित हों। वो जोकर की तरह हंस हंस के पढ़ाता है, अगर आपको मजाक बना बना के पढ़ाता है, आपको हंसा हंसा के पढ़ाता है, बेटा इससे याद ज़रूर हो सकती हैं कुछ चीज़ें, ये बात अलग है। कुछ चीज़ें आपको जल्दी याद हो सकती हैं लेकिन उतनी ही जल्दी भूलती भी हैं, मनोविज्ञान ये कहता है। तो आपको यहाँ पर ये ध्यान रखना है कि अध्यापक का चरित्र, उसके गुण, उसका व्यक्तित्व आपके ऊपर बहुत ज़्यादा छाप छोड़ते हैं। यदि अध्यापक आपको गांव की बोली में और जोकर की तरह हंस हंस के, आप आईएएस का क्लास कर रहे हैं, कपिल शर्मा शो नहीं देख रहे हैं, आईएएस का क्लास कर रहे हैं, तो आपको इस बात से बहुत सतर्क रहना चाहिए कहीं आप सस्ते के चक्कर में उस अध्यापक के पास तो नहीं पहुंच गए हैं जो अध्यापक नहीं जोकर है और जिसके पास पढ़ाने के नाम को कुछ नहीं है, जिसने वो परीक्षा कभी क्वालिफाई नहीं की है जिस परीक्षा के लिए वो आपको सफल बनाने का दावा कर रहा है। ये आपको देखना चाहिए। यदि आप नहीं देखते हैं तो बेटा अपना नुकसान करेंगे। आज से दस साल बाद आप मुझे याद करेंगे कि आपने कितने पैसे बर्बाद किए, कितनी धनराशि आपने कहाँ कहाँ बर्बाद की और आपको मिला कुछ नहीं, सिर्फ इसलिए क्योंकि आपका निर्णय गलत था, गलत था और गलत था। बस ये आपको देखना है। मैं तो खैर यहाँ फ्री पढ़ा रहा हूँ तो मुझसे कोई कंपटीशन किसी का नहीं है, लेकिन आपका निर्णय गलत है यदि आप अध्यापक की बजाय किसी कॉमेडियन को मान्यता देते हैं। Thank you.